Hello friends, welcome to our YouTube channel Rajnitik Chaupal. आपके एग्ज़ाम सब अब तो करीब ही हैं, दो महीने ही रह गए हैं आपके एग्ज़ाम के। आशा है कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। ग्यारह फेब को आपका एग्ज़ाम है, मन लगाकर पढ़िए और आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। दोस्तों, हमने इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस के वीडियो यहाँ डाले हैं संविधान संशोधन से संबंधित और इस पर एक्सप्लेनेशन भी दिया है जिससे आपके और भी क्वेश्चंस तैयार होते चले जाएं। तो जैसे जैसे जहां आवश्यकता पड़ी है हमने क्वेश्चन को एक्सप्लेन किया है, पूरी वीडियो देखें, आपका कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्लियर हो जाएगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हमारा आज का पहला प्रश्न। संविधान संशोधन हेतु विधेयक सर्वप्रथम कहाँ प्रस्तुत किया जाता है? Where is the bill for constitutional amendment first presented? संसद, राज्यसभा, लोकसभा, राज्य विधानमंडल। तो दोस्तों इसका सही जवाब है संसद। दोस्तों संविधान संशोधन विधेयक संसद के किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है। विधेयक को कोई मंत्री या कोई भी अन्य सदस्य भी पेश कर सकता है। संशोधन विधेयक को राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति की भी आवश्यकता नहीं होती है। इस तरह से दोस्तों आपके और भी क्वेश्चंस यहाँ से क्लियर होते जाएंगे। हमारा अगला प्रश्न, संविधान में संशोधन की पहल कहाँ की जा सकती है? Where can the initiative to amend the constitution be taken? केवल लोकसभा में, केवल राज्यसभा में, केवल राज्य विधानसभा में, संसद के किसी भी सदन में। तो इसका आंसर आपको क्लियर ही हो गया होगा, ऑप्शन डी, संसद के किसी भी सदन में। हमारा अगला प्रश्न, संविधान में संशोधन कितने प्रकार से किया जा सकता है? तीन प्रकार से, चार प्रकार से, पांच प्रकार से या आठ प्रकार से? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, तीन प्रकार से। दोस्तों संविधान में संशोधन तीन प्रकार से करने की प्रक्रिया हमारे संविधान में दी गई है, जिसमें तीन जो प्रकार हैं वो हैं साधारण बहुमत से, विशेष बहुमत से और विशेष बहुमत तथा राज्यों के विधानमंडल की अनुमति से। तो इस प्रकार तीन प्रकार से इसमें संशोधन होता है। अब ये क्या होता है ये भी आपको आगे क्लियर हो जाएगा, क्योंकि जैसे जैसे क्वेश्चन इससे रिलेटेड आएंगे मैं इसको क्लियर करती जाऊंगी। हमारा अगला प्रश्न, संविधान के अधिकांश अनुच्छेदों में संशोधन के लिए कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है? Which procedure is followed to amend most of the articles of the constitution? साधारण बहुमत, दो तिहाई बहुमत, दो तिहाई बहुमत और राज्यों की सहमति, तीन चौथाई बहुमत। तो इसका सही जवाब है साधारण बहुमत, सिंपल मेजॉरिटी। अब दोस्तों हम समझ लेते हैं कि ये साधारण बहुमत का मतलब क्या होता है। तो साधारण बहुमत का मतलब है कि अगर कोई विधेयक पेश किया जाता है तो उस समय संसद में जो उपस्थित सदस्य हैं और जो मतदान में भाग लेने वाले सदस्य हैं उनके 50% से अधिक की सहमति प्राप्त हो जाए तो इससे संविधान में संशोधन हो जाता है। हमारा अगला प्रश्न, किस संविधान संशोधन द्वारा मतदाताओं की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? By which constitutional amendment the age of voters was reduced from 21 years to 18 years? इकसठवें संशोधन द्वारा, बासठवें संशोधन द्वारा, तिरसठवें संशोधन द्वारा या चौसठवें संशोधन द्वारा? तो इसका सही जवाब है इकसठवें संशोधन द्वारा। दोस्तों इकसठवां जो संशोधन था वो उन्नीस सौ नवासी में हुआ था, जिसके द्वारा लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं के विधानसभाओं के चुनावों में मतदान की आयु को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया था। हमारा अगला प्रश्न, संविधान के किस भाग एवं अनुच्छेद में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है? In which part and article of the Constitution the process of constitutional amendment is mentioned? भाग 16 अनुच्छेद 336, भाग 20 अनुच्छेद 368, भाग 1 अनुच्छेद 3 या भाग 8 अनुच्छेद दो सौ उनतालीस। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, भाग 20 अनुच्छेद 368। हमारा अगला प्रश्न, भारतीय संघ से किसी राज्य के अलग होने को प्रतिबंधित किया गया। Separation of any state from the Indian Union was prohibited. बाईसवें संशोधन उन्नीस सौ उनहत्तर द्वारा, सोलहवें संशोधन उन्नीस सौ तिरसठ द्वारा, पैंतीसवें संशोधन उन्नीस सौ चौहत्तर द्वारा या उनतीसवें संशोधन उन्नीस सौ बहत्तर द्वारा। तो इसका सही जवाब है सोलहवें संशोधन उन्नीस सौ तिरसठ द्वारा। दोस्तों इसके द्वारा अनुच्छेद 19 में संशोधन किया गया तथा सांसद सांसदों और विधायकों के निर्वाचन के लिए जो उम्मीदवारों द्वारा ली जाने वाली शपथ थी उसमें यह शर्त रखी गई थी कि वे भारत की प्रभुसत्ता और अखंडता को अक्षुण्ण रखेंगे। हमारा अगला प्रश्न, किस संविधान संशोधन द्वारा 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों के शिक्षा के अधिकार को मूल अधिकार बनाया गया? By which constitutional amendment the right to education of all children aged 6 to 14 years was made a fundamental right? बानवेवां, चौरानवेवां, छियासीवां या सौवां?
तो दोस्तों इसका सही जवाब है छियासीवां संविधान संशोधन। यहाँ पर मिसप्रिंट है दोस्तों ऑप्शन सी में, छियानवेवां नहीं, यहाँ पे छियासीवां संशोधन होगा। हमारा अगला प्रश्न, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा लोकसभा की अधिकतम सीट 545 निर्धारित की गई? By which constitutional amendment the maximum seat of Lok Sabha was fixed at 545? बत्तीसवां, तैंतीसवां, इकतीसवां या चौंतीसवां? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, इकतीसवां संविधान संशोधन। इकतीसवां जो संविधान संशोधन था उसके तहत संसदीय सीटों की संख्या बढ़ाकर 545 कर दी गई, जो पहले 525 हुआ करती थी। अगला प्रश्न, देशी नरेशों के प्रिवी पर्स और विशेषाधिकारों को किस संशोधन द्वारा समाप्त कर दिया गया? By which amendment the privy purse and special rights of Indian king were abolished? सत्ताईसवां, चौबीसवां, छब्बीसवां या तीसवां? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, छब्बीसवां। हमारा अगला प्रश्न, भारतीय संविधान का कौन सा संशोधन केंद्रीय मंत्रिमंडल के आकार को सीमित करता है? Which amendment of the Indian constitution limits the size of the union cabinet? नब्बेवां, बानवेवां, इक्यानवेवां या अट्ठानवेवां? तो इसका सही जवाब है इक्यानवेवां संविधान संशोधन। इस संशोधन के जरिए मंत्रिमंडल का आकार 15% तक सीमित कर दिया गया। हालांकि कैबिनेट की जो संख्या थी वो 12 से कम नहीं होनी चाहिए। इस संशोधन के द्वारा 10वीं अनुसूची की धारा 3 को खत्म कर दिया गया, जिसमें प्रावधान था कि एक तिहाई सदस्य एक साथ दल बदल कर सकते हैं। हमारा अगला प्रश्न, संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार किस संवैधानिक संशोधन द्वारा दिया गया? चौवालीसवां, बयालीसवां, चौबीसवां या पैंतीसवां? तो इसका सही जवाब है चौबीसवां। हमारा अगला प्रश्न है, इक्यानवेवां संशोधन मंत्रिपरिषद को कितने प्रतिशत तक सीमित करने के लिए किया गया? 91st amendment was made to limit the council of ministers to what percentage? 12%, 15%, 20% या 25%? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, 15%। अगला प्रश्न, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा मेघालय राज्य की स्थापना की गई? By which constitutional amendment was the state of Meghalaya established? बाईसवां, चौबीसवां, अठारहवां या पैंतीसवां? तो इसका सही जवाब है बाईसवां, ऑप्शन ए।
हमारा अगला प्रश्न, बयालीसवें संशोधन द्वारा जोड़ा गया नया अनुच्छेद किससे संबंधित है? What does the new article added by amendment 42 relate to? भूमि सुधार से, व्यवसाय से, मूल कर्तव्य से या मौलिक अधिकार से? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, मूल कर्तव्य से। दोस्तों, इसके द्वारा इक्यावन ए संविधान में जोड़ा गया था। हमारा अगला प्रश्न, संविधान की आठवीं अनुसूची में सिंधी भाषा को किस संशोधन द्वारा शामिल किया गया? By which amendment was Sindhi language included in the eighth schedule of the constitution? चौबीसवां, इकतीसवां, पंद्रहवां या इक्कीसवां? तो इसका सही जवाब है इक्कीसवां, ऑप्शन डी। हमारा अगला प्रश्न, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा अनुसूचित जनजाति के लिए एक पृथक राष्ट्रीय आयोग की स्थापना की गई? By which constitutional amendment a separate national commission for scheduled tribes was established? छियासीवां, पचासीवां, सत्तासीवां या नवासीवां? तो इसका सही जवाब है एट्टी नाइन्थ, नवासीवां संविधान संशोधन। हमारा अगला प्रश्न, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा यह व्यवस्था दी गई कि उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाना आवश्यक नहीं है? By which constitutional amendment was it provided that it is not necessary to call a joint meeting of both the houses of parliament for the election of the vice president? चौदहवां, अठारहवां, बारहवां या ग्यारहवां? तो इसका सही जवाब है ग्यारहवां संशोधन। हमारा अगला प्रश्न, भारतीय संविधान में संशोधन किस अनुच्छेद के अनुसार होता है? According to which article the Indian Constitution is amended? अनुच्छेद 320, अनुच्छेद 368, अनुच्छेद 340 या अनुच्छेद 268? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, अनुच्छेद 368, जो हमारे संविधान के भाग 20 में दिया गया है। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान का कौन सा संशोधन पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा प्रदान करता है? Which amendment of the Indian Constitution provides constitutional status to Panchayati Raj? इकहत्तरवां संवैधानिक संशोधन, बहत्तरवां संवैधानिक संशोधन, तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन या चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन? तो इसका सही जवाब है तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन। दोस्तों, ये पंचायती राज की व्यवस्था हमारे नीति निर्देशक तत्व में दिया गया है, जो आर्टिकल 40 में है। तो उसको लीगल जो मिला, संविधान में जो स्थान मिला, वो तिहत्तरवें संशोधन के द्वारा दिया गया।
हमारा अगला प्रश्न, बयालीसवें संवैधानिक संशोधन के अनेक आपत्तिजनक अंश को रद्द करने के लिए कौन सा संवैधानिक संशोधन लाया गया? Which constitutional amendment was brought to repeal many objectionable parts of the forty second constitutional amendment? तिरालीसवां संवैधानिक संशोधन, चौवालीसवां संवैधानिक संशोधन, पचासवां संवैधानिक संशोधन या पैंतालीसवां संवैधानिक संशोधन। तो इसका सही जवाब है चौवालीसवां संवैधानिक संशोधन। दोस्तों, यह संशोधन 1978 में किया गया था। हमारा अगला प्रश्न, संविधान में संशोधन की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? The process of amending the constitution has been taken from the constitution of which country? America, दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया या जापान? तो इसका सही जवाब है दक्षिण अफ्रीका के संविधान से यह प्रक्रिया ली गई है। हमारा अगला प्रश्न, मौलिक कर्तव्यों से संबंधित अनुच्छेद इक्यावन ए किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया था? Article 51 A related to fundamental duties was added by which amendment? चौवालीसवां संविधान संशोधन, पचासवां संविधान संशोधन, छियालीसवां संविधान संशोधन या बयालीसवां संविधान संशोधन। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, बयालीसवां संविधान संशोधन, जो 1976 में हुआ था। हमारा अगला प्रश्न, कौन सा संविधान संशोधन राज्यों से चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से संबंधित है? Which constitutional amendment is related to increasing the number of Lok Sabha members elected from the states? सातवां और यहाँ पर दोस्तों इकतीसवां होगा, सातवां और इकतीसवां, आठवां और पचासवां, दसवां और तेईसवां या तेरहवां और अड़तीसवां। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, सातवां और इकतीसवां। हमारा अगला प्रश्न है, संविधान में संशोधन के लिए विधेयक सर्वप्रथम कहाँ प्रस्तुत किया जाता है? Where is the bill to amend the constitution first presented? Lok Sabha में, राज्यसभा में, किसी भी सदन में या राष्ट्रपति के समक्ष? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, किसी भी सदन में। हमारा अगला प्रश्न, भारतीय संविधान के अधिकांश भाग को संशोधित किया जा सकता है। Most parts of the Indian constitution can be amended. अनेक राज्यों की व्यवस्थापिकाओं द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा, राज्यों की सहमति से संसद द्वारा या अकेले संसद द्वारा। तो इसका सही जवाब है अकेले संसद द्वारा, बाय पार्लियामेंट अलोन। अगला प्रश्न, चौवालीसवें संशोधन द्वारा किस मौलिक अधिकार को हटा दिया गया? Which fundamental right was removed by amendment 44? धर्म की स्वतंत्रता, संपत्ति का अधिकार, अभिव्यक्ति का अधिकार या जीवन का अधिकार।
तो इसका सही जवाब है संपत्ति का अधिकार। दोस्तों, ये जो संपत्ति का अधिकार था इसको 1978 में 44वें संशोधन द्वारा मौलिक अधिकार के रूप से हटा दिया गया। इसे अनुच्छेद 300 ए के तहत एक संवैधानिक अधिकार बनाया गया। अनुच्छेद 300 ए के अनुसार राज्य को अपनी निजी संपत्ति से किसी व्यक्ति को वंचित करने के लिए उचित प्रक्रिया और कानून के अधिकार का पालन करना होगा। हमारा अगला प्रश्न, 14 अगस्त 2007 को संशोधन के उपरांत अनुसूचित जातियों की संख्या कितनी है? What is the number of scheduled caste after the amendment on 14 August 2007? 1410, 1500, 607, 1206। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी 1206। हमारा अगला प्रश्न, भारत के संविधान में प्रथम संशोधन कब किया गया? When was the first amendment made to the Constitution of India? 1951, 1952, 1953 या 1954? तो इसका सही जवाब है 1951, ऑप्शन ए। हमारा अगला प्रश्न, प्रथम संवैधानिक संशोधन किससे संबंधित था? What was the first constitutional amendment? कुछ राज्यों के कृषि भूमि सुधार से, स्थानीय स्वायत्त शासन से, देश की सुरक्षा से या प्रधानमंत्री की सुरक्षा से? तो इसका सही जवाब है कुछ राज्यों के कृषि भूमि सुधार से। दोस्तों, आशा है आप अपनी तैयारी बहुत ही बेस्ट तरीके से कर रहे होंगे। हमारी वीडियो को आप पूरा देखें। हमने पिछले वीडियोस में भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को अपलोड किया है। अगर आपने नहीं देखा तो उसे जाकर देखें।